नमस्कार दोस्तों, मार्गदर्शन पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगी कि Pitra paksh के दौरान हमें क्या भोजन बनाना चाहिए और क्या बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। तो दोस्तों हाँ, Pitra paksh एक ऐसा समय है जिसमें हम अपने पितरों के लिए तर्पण करते हैं, श्राद्ध करते हैं और उनकी इच्छा के अनुसार भोजन बनाते हैं। अब कारण यह है दोस्तों कि यमराज इस समय हमारे पितरों को जो है कि वह मुक्त कर देते हैं कि वो धरती लोक पे आकर के और अपना तर्पण ग्रहण कर सकें। और दोस्तों, हमारी मान्यता तो ऐसी भी है कि इस समय यानी पितृपक्ष के दौरान पितृ जो है घर के जो दहलीज होती है जिसको चौखट बोला जाता है उस पे ज़रूर आते हैं। और जिन घरों में पितरों के लिए उनके योग्य भोजन नहीं दिया जाता है वह परिवार पितृदोष का भागी बनता है। तो इसलिए हर घर में Pitra paksh के दौरान उन पित अपनी पितरों के पसंद का भोजन बनाया जाता है। जिसमें कारण ये है दोस्तों कि कुछ लोग बताते हैं कि उनके पितरों को यानी पूर्वजों को मांसाहार काफ़ी पसंद था। तो मांसाहार के संदर्भ में बहुत सारी बातें हैं कि जो पितरों को पसंद हो वही भोजन निकाला जाता है, Pitra paksh की यही मान्यता है। तो क्या मांसाहार बनाएं या नहीं बनाएं, या फिर लहसुन प्याज वाला भोजन, अगर हमारे पितृ मान लीजिए कि इस तरह का भोजन पसंद करते हैं और हमें कहा जाता है, शास्त्रोक्त भी यही नियम है कि हमें जो है अपने पितरों के पसंद का भोजन बनाना चाहिए, तो लहसुन प्याज युक्त भोजन बना सकते हैं या नहीं, तो यही समस्त जानकारियाँ आज आपको वीडियो में मिलने वाली हैं। अब अगली बात यह है दोस्तों कि देखिए, पितृ जो होते हैं वो Pitra paksh में ही हमारे यहाँ आते हैं भोजन और तर्पण ग्रहण करने। तो घर में कोई ना कोई जो है कि पितरों के लिए पिंडदान करता है और उनके लिए तिथि जब आती है, देखिए सबके पूर्वजों की एक तिथि होती है कि जिस तिथि पे उनकी मृत्यु हुई होती है उसी तिथि पे उनका श्राद्ध किया जाता है, पिंडदान किया जाता है। तो पिंडदान के बाद जो ब्राह्मण आते हैं श्राद्ध कराने उनको भोजन कराया जाता है और अगर मिल जाए तो पाँच सात ग्यारह जितने भी संख्या में मिल जाए उतने करा दिया जाता है। पर आज के दिन यानी जिस दिन श्राद्ध होता है तो श्राद्ध पक्ष में जो अगर ब्राह्मण उपलब्ध न हो सके तो कम से कम जो आपके ब्राह्मण श्राद्ध कराने आते हैं उनको आप पूरी तरह से संतुष्ट करें, उनको भोजन कराएं, वस्त्र दें, दक्षिणा दें, मतलब जिस तरह से भी आप चाहें संतुष्ट करें। क्योंकि दोस्तों पितृ को जो है देवताओं की संज्ञा दी गई है, देवताओं की तरह पितरों का भी दर्जा है। तो हमें जिस तरह अपने देवताओं के लिए बिल्कुल शुद्धता और सात्विक तरीके से भोजन बनाते हैं उसी तरह पितरों के लिए भी बहुत सफाई से भोजन बनाना चाहिए। अगर कोई महिला रजस्वला है तो उस स्थिति में वो पितरों के लिए भोजन न बनाए या फिर स्नान के बाद ही पितरों का भोजन बनाना चाहिए और निकालना चाहिए। और दोस्तों देखिए, कहा गया है हमारे विष्णु पुराण में कि प्रतिदिन पितृपक्ष के दौरान पंचबलि हमें अवश्य देना चाहिए। अब पंचबलि का अर्थ किसी की बलि देने से नहीं है। पंचबलि का अर्थ है कि हम जो भी भोजन बनाते हैं पितृपक्ष के दौरान उसको पांच हिस्से में बांटना चाहिए, यानी पहले पांच जीवों को अर्पित करना चाहिए भोजन, उसके बाद हमें स्वयं ग्रहण करना चाहिए। तो वो पांच जीव हैं, गौ माता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गौ माता में सम, बहुत समस्त देवी देवताओं का वास होता है, तो सबसे पहला जो ग्रास होता है वो गौ माता का होना चाहिए। अब कुत्ता, कुत्ता में भी दोस्तों पितरों का निवास माना जाता है, वास माना जाता है कि पितृपक्ष के दौरान कुत्ते के रूप में या किसी जैसे चींटियों के रूप में, कौवे के रूप में हमारे पितर आते हैं और भोजन ग्रहण करते हैं। तो इसीलिए ये मान्यता है कि दूसरी बलि जो होती है कौवे के भोजन दिया जाता है, और तीसरी होती है तो कुत्ते को भी दिया जाता है, और चौथी चींटी को, पांचवी गरीब व्यक्तियों को। और गरीब व्यक्ति अगर उपलब्ध ना हो सके, प्रतिदिन मिल पाना मुश्किल है अगर आपके लिए, तो आप मछलियों के लिए भी ये भोजन दे सकते हैं सहजता से। तो इस तरह से करके पहले इन पांच जीवों को संतुष्ट किया जाता है पितृपक्ष में, और फिर जो है अपना भोजन ग्रहण किया जाता है। अब पांच जीवों को संतुष्ट करने का एक ही अर्थ है कि किसी न किसी रूप में हमारे पितृपक्ष पितृ आते हैं और हमारा भोजन ग्रहण करते हैं। और दोस्तों अगर उनके लिए उपयुक्त भोजन हमने दिया है तो जो परिवार पितृ जो पितृदोष से परेशान होता है, दोस्तों पितृदोष ऐसा है कि पितृदोष से व्यक्ति जो है पूरी तरह परेशान हो जाता है, घर का विकास रुक जाता है, तरक्की रुक जाती है, वंश वृद्धि रुक जाती है, घर में पैसे रुपए हर तरह की तंगी और परेशानी आ जाती है। और दोस्तों शास्त्रों में तो ये भी कहा गया है कि अगर देवता नाराज हो जाते हैं तो पूजा पाठ यज्ञ हवन से हम उन्हें मना लेते हैं, पर पितृ अगर अप्रसन्न हो जाते हैं तो उनको मनाना काफ़ी कठिन है। तो इसीलिए पितृपक्ष के समय हमें कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों कुछ ऐसी गलतियां भी हैं जो पितृपक्ष में नहीं करनी चाहिए, तो वो मैं अभी आपको बताऊंगी। सबसे पहले ये जान जान लीजिए आप कि पितृपक्ष के दौरान आपको क्या-क्या चीज़ें बनानी चाहिए। तो दोस्तों पहले तो ये जानिए आपकी पितृपक्ष जो है एक सितंबर 2020 से शुरू होकर 17 सितंबर तक चल रहा है। अब इस समय आपके पितरों की मृत्यु की जो तिथि है उस दिन आपके घर में पिंडदान होगा, तर्पण होगा, तो उस तिथि को भी आप ब्राह्मण भोज जरूर कराएं। मैंने कहा आपको अगर अधिक ब्राह्मण नहीं मिल पाते हैं तो आप एक ब्राह्मण को ही संतुष्ट कीजिए, पर ब्राह्मण को भोजन जरूर कराइए। अब दोस्तों देखिए, लहसुन प्याज युक्त भोजन अपने पितरों के लिए बिल्कुल नहीं बनाएं। भले ही आपके पितर जब जीवित अवस्था में थे तो उनको लहसुन प्याज युक्त भोजन बहुत पसंद था, पर अब वो जिस लोक में हैं वहाँ से जब वो भोजन ग्रहण करने आते हैं तो उनको बिल्कुल शुद्ध और सात्विक भोजन ही चाहिए होता है। अगर लहसुन प्याज युक्त भोजन आप बनाते हैं तो पितर उसे ग्रहण नहीं करते हैं और वो निराश होकर के अपने लोक लौट जाते हैं। तो और मांसाहार में भी वही बात होती है दोस्तों कि भले ही हमारे पितरों को मांसाहार पहले पसंद था, पर अब अगर हम उन्हें मांस युक्त भो मांस वाला भोजन परोसते हैं, भोग चढ़ाते हैं तो वो हमारा भोजन ग्रहण नहीं करते हैं। तो आप उन्हें शुद्ध और सात्विक भोजन ज़रूर बनाएँ। ऐसा करने से ही वो हमारा भोजन ग्रहण करेंगे। और ज़ाहिर सी बात है दोस्तों कि जब कोई आपके भोजन, आपको भोग को प्राप्त नहीं कर पाएगा तो वो निराश होगा, दुखी होगा और श्राप मिलेगा। और पितृदोष बहुत ही भयानक है। जिस व्यक्ति के ऊपर ऐसा लग जाता है पितृदोष, वह जल्दी इससे उऋण नहीं हो पाता है। इसीलिए शास्त्र में ये नियम बनाया गया है कि पितृ के लिए विशेष समय है, उसमें हम तर्पण और पिंडदान करके इस दोष से मुक्त मुक्त हो सकते हैं। और अगर आप जीवन में सुखी रहना चाहते हैं तो हर व्यक्ति को ये कर्म अवश्य करना चाहिए। अब क्या भोजन बनाना चाहिए? तो दोस्तों, पितरों को जो है उड़द युग, उड़द की दाल, उड़द के पकौड़े, इस तरह की चीज़ें या उड़द की दाल के बड़े, ये ज़रूर होना चाहिए श्राद्ध के दिन। और या आप इस तरह से भी जो प्रतिदिन का भोजन निकालेंगे उसमें भी उड़द की दाल के व्यंजन अगर बनाएँगे तो ये काफ़ी अच्छा होगा। अब दोस्तों, तिल युक्त भोजन भी पितरों के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसा करने से पितर संतुष्ट होते हैं और प्रसन्न होते हैं। खीर पूड़ी बनाइए, बेसन के पकौड़े बनाइए, पकौड़ी बनाइए, कढ़ी बनाइए, ये सारी चीज़ें पितरों को ज़रूर भोजन में चढ़ाइए और ऐसा भोग लगाने से पितर जो है प्रसन्न हो जाते हैं। और दोस्तों, एक काशी फल जिसको कद्दू बोला जाता है, ये भी पितरों के भोजन में होना चाहिए, इससे भी पितर प्रसन्न हो जाते हैं। तो दोस्तों, आप कुछ भी चढ़ा सकते हैं, पर जो ये मुख्य चीज़ें हैं जो पितर के मतलब श्राद्ध वाले व्यंजन में होने चाहिए, तो ये चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। अब दोस्तों, मीठे में पितरों के लिए खीर भी ज़रूर अर्पित की जाती है। तो खीर में बहुत जगह पे चावल नहीं पितरों के भोजन में रखा जाता है, तो आप चाहे तो मखाने की खीर बना सकते हैं, साबूदाने की खीर बना सकते हैं, राजगीरे की बना, कुछ किसी भी चीज़ की खीर बना करके आप अर्पित कर सकते हैं। तो अगर आपके यहाँ मान्यता है कि पितरों के भोजन में चावल नहीं चढ़ाया जाता है तो आप मत चढ़ाइए, अगर अगर चढ़ाया जाता है तो आप चावल की खीर भी बना करके चढ़ा सकते हैं। तो बस दोस्तों, यही कुछ जानकारियाँ थी जो आपको देना था। अब सबसे महत्वपूर्ण बात है दोस्तों कि श्राद्ध पक्ष में जब हमारे पितर आए तो यानी वो किसी रूप में आ सकते हैं। मैंने पहले भी कहा और फिर कह रही हूँ कि वो किसी भी रूप में आ सकते हैं, कुत्ता के रूप में, चींटी के रूप में, कौवे के रूप में और किसी याचक के रूप में भी वो आ सकते हैं। तो ऐसे में हर व्यक्ति, आने वाले व्यक्ति को संतुष्ट करना, उसकी इच्छा के अनुसार उसको भोजन देना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और प्रतिदिन, इसके पहले भी जो मैंने वीडियो थे उसमें बताया कि किस तरह से प्रतिदिन भोजन पितरों के लिए निकालना चाहिए और कहाँ निकालना चाहिए। तो अगर आपने वो जानकारी, आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वहाँ से देख करके जान सकते हैं और ये भी जानेंगे आप कि पितर के लिए भोजन निकालना हमारे लिए कितना आवश्यक है।
तो ये काम आप कर दीजिए और इन पांच जीवों को संतुष्ट करना बहुत आवश्यक है। ऐसा करने से ही हमारा पितृदोष समाप्त होता है और आगे आने वाले समय में भी पितर हमसे प्रसन्न रहते हैं। और दोस्तों देखिए, कुछ विशेष बातें होती हैं जो पितृपक्ष के दौरान नहीं करनी चाहिए। तो ऐसी सात बातें हैं जो शास्त्र में बताई गई हैं कि इन्हें पितृपक्ष के समय बिल्कुल नहीं करनी चाहिए और ऐसा करने से हमें जो है पितरों के कोप का कोप का भाजन बनना पड़ता है। तो पहला वो काम है दोस्तों कि कोई अगर आपके दरवाजे पे आता है तो उसे खाना पानी जरूर दें और अगर आप अगर वो स्वीकार नहीं करता है तो एक बार कम से कम आप उसे पूछ लें कि आपको खाना चाहिए, पानी चाहिए, क्या चाहिए, तो पूछ जरूर लेना चाहिए। भले ही दोस्तों वो कोई कोरियर बॉय ही हो, लेकिन आप एक बार उससे पूछ लें। ऐसा हमारी शास्त्र मान्यता है कि पितृपक्ष में जो पितर हैं वो किसी भी रूप में हमारे दरवाजे पे आ सकते हैं। कुत्ता, गाय और कौवे, इनको भोजन प्रतिदिन दें। देखिए, पंच जीवों को जो मैंने बताया उसको भोजन नहीं दे पाते हैं, तो इन तीन जीवों को तो आपको अवश्य देना ही चाहिए। और इस समय दाढ़ी, बाल, नाखून बिल्कुल नहीं कटवाना चाहिए। नए कपड़े, गहने, ये सारी चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। कारण ये है दोस्तों कि ये श्राद्ध पक्ष जो है हम अपने पितरों के निमित्त जो है पूरी तरह समर्पित होते हैं और एक शोक का समय है, तो शोक के समय उत्सव जैसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। पिंडदान करने वाले व्यक्ति को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और लड़ाई झगड़े जैसा माहौल घर में बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। मैं फिर ब, मतलब एक बार फिर बता रही हूँ आपको कि शोक वाले माहौल में लड़ाई झगड़ा, कलह, इस तरह का वातावरण नहीं होना चाहिए, क्योंकि पितर जब हमारे दरवाजे पे, दहलीज पे आते हैं और घर में बहुत तरह की नकारात्मक ऊर्जा होती है तो वो स्थान त्याग कर चले जाते हैं और वो रुष्ट हो जाते हैं। और हर परिवार, हर घर में पिंडदान होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ऐसे हमारे शास्त्र में भी बताया गया है। तो शास्त्र मतलब बहुत प्राचीन समय से मान्यता चली आ रही है कि अपने पूर्वजों का श्राद्ध करना बहुत ज़रूरी है। तो बस पिंडदान हर घर में बहुत ज़रूरी है, ऐसा होना ही चाहिए। तो यही सारी कुछ महत्वपूर्ण बातें थी दोस्तों जो आपको बताना था। और एक चीज़ और बताऊंगी कि अगर आप चाहते हैं कि हमारे पितर हमसे हमेशा प्रसन्न रहे, यानी आने वाली पीढ़ियों में भी अगर किसी व्यक्ति से थोड़ा सा कम पितरों के लिए भोजन या जो भी कुछ भी अगर कमी रह जाती है और आप चाहते हैं कि आने वाले समय में भी पितृदोष का सामना न करना पड़े, तो अपने रसोई घर को इस इन दिनों में काफ़ी साफ रखें और जहाँ भी आप भोजन रखें वहाँ पे एक दीपक रखें और थोड़ा सा पानी ज़रूर रखें। ऐसा रखने से दोस्तों पितृ प्रसन्न होते हैं। और सुबह वो भोजन जो आपने शाम के खाने में निकाला हुआ था वो भोजन सुबह आप छत पे डाल दें तो छत पे कोई ना कोई जीव उस भोजन को खा जाएगा। तो ये करना बहुत ज़रूरी है।
ऐसा ज़रूर करना चाहिए। एक दीपक अपने रसोई घर में जलाकर रखना चाहिए, इससे जो है पितर प्रसन्न होते हैं। और इस दौरान यानी पितृपक्ष के दौरान रसोई घर को साफ करके रखना है। साफ तो हम हमेशा ही करते हैं, मतलब मेरा कहने का मतलब कि रसोई घर में कोई जूठी मतलब जूठे हाथ से नहीं जाना चाहिए, जूठा भोजन खाना नहीं खाना चाहिए रसोई घर में। इस तरह से साफ सफाई ज़रूर रखना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।